दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I am ex serviceman and I am a lawyer. Friends, being a retired army person cum lawyer, I am happy to assist you in a legal matter. Therefore you can approach me for a legal advice. और इसके लिए आप मुझे मेल ड्रॉप कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगा आज के वीडियो सेगमेंट की, जिसमें मैं आपके लिए लेके आया हूं एक अवेयरनेस भरा पत्र। आज के इस पत्र में मैं लेके आया हूं आपके लिए सर्कुलर नंबर 651। पीसीडीए ने एक सर्कुलर 25 अक्टूबर 2021 को जो है पब्लिश किया है और उसमें इनक्लोज किया है उन्होंने जो Concordance Table 10 जून 2021 को निकली थी उसको। अब ये जानने की और ये बताने की मैं यहाँ पर पूरा प्रयास करूँगा कि इसका मतलब क्या है, कौन इस पर एक्शन करेगा, कौन पेंशन का रिवीजन करेगा, कब ये होएगा, होएगा या नहीं होएगा, या सर्कुलर्स ही चलते रहेंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस आपके मन में हैं, मैं जानता हूँ। मैं कोशिश करूँगा कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को उन सारे क्वेश्चनों को जवाब दे पाऊँ। आगे चलते हैं वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, pre 2016 pension revision की Concordance Table 2021 10 जून से सोशल मीडिया पर यहाँ वहाँ घूम रही है, आपके पास भी होगी 100%। इस टेबल को फाइनली पीसीडीए ने सर्कुलर नंबर सिक्स सिक्स फिफ्टी वन के तहत सभी रिकॉर्ड्स और पीओआर को पेंशन के रिवीजन के लिए 25 अक्टूबर 2021 को भेज दिया है। बेशक यह एक फायदे का कदम होना चाहिए पीसीडीए की तरफ से, जो कि कार्रवाई करने के लिए ओआईसी रिकॉर्ड्स और पीओआर को भेज दिया गया है ताकि पे रिवीजन या पेंशन फिक्सेशन किया जा सके। इस सर्कुलर का सब्जेक्ट Concordance Table 2021 दो, दो जो कि 10 जून को निकली थी, सेम सब्जेक्ट है। इसमें सर्कुलर में वो जो है, इसकी जो लैंग्वेज है उसमें लिखा है कि 1973 से 2016 तक जो भी pension revision हुए हैं, जितनी भी अब तक pension revision की गई हैं, उसके संदर्भ में रिपोर्ट मांगी गई है, जो कि ओआईसी रिकॉर्ड्स और ओआईसी पीओआर द्वारा उचित समय पर सबमिट की जाए। दोस्तों, इस सर्कुलर का यदि हम विस्तार से इसकी कनेक्टिविटी देखें तो हमें पता चलता है कि इसमें इससे पहले भी जितने भी सर्कुलर्स निकले हैं, like as circular number 608, circular number 610, circular number 617, उसके बाद निकली Concordance Table 10 जून 2021 को, और इनसे पहले एक सर्कुलर निकला था 555 ओआरओपी का रिवीजन या ओआरओपी के बारे में। आगे लास्टली अब ये सर्कुलर 651 निकाल दिया है। ये सभी परिपत्र यानी सर्कुलर्स लगभग एक समान उद्देश्य को अग्रसित करते नजर आ रहे हैं और इनका उद्देश्य सिर्फ 1973 से 2016 तक जितने भी pension revision हुए हैं उन सभी का एकीकरण करना है। यदि ओआरओपी रिवीजन होगा तो उसमें यह कॉन्सेप्ट रखा जाएगा कि सभी पेंशनर्स को जो कि pre 2015 है, pre 2016 है और post 2016 भी हैं, उन सभी को और इंक्लूड करते हुए 1973 से 2016 तक के सभी पेंशनर को एक पेंशन टेबल से पेंशन दी जानी चाहिए। ऐसा ओआरओपी का रिवीजन का उद्देश्य रहेगा। और ओआरओपी का रिवीजन मतलब सेवन सीपीसी पेंशन का रिवीजन और ओआरओपी का रिवीजन मतलब ओआरओपी टू। यदि ओआरओपी टू कोई कहता है तो आपको समझ जाना चाहिए कि यहाँ पर सेवन सीपीसी pension revision की बात की जा रही है, जो कि सीजीडीए कमेटी के कंसिडरेशन अभी मैटर चला हुआ है, पिछले तीन चार साल से चल ही रहा है। आगे क्या होगा ये आगे की बात आगे देखेंगे। दोस्तों ऑलमोस्ट सभी सर्कुलर का पर्पज और एजेंडा सिर्फ pension revision है और यह pension revision as per pay matrix होना है। तो चाहे वो कोई भी पेंशनर हो, फैमिली पेंशनर हो या सर्विस पेंशनर हो, उन सबका इस हिसाब से होना है। जैसा कि I feel that various type of circulars make only confusion. जैसा कि मैं सोचता हूँ कि जितने भी तरह के सर्कुलर्स निकाले जा रहे हैं ये सिर्फ कंफ्यूजन पैदा कर रहे हैं, बंदे सेटिस्फाइड हो ही नहीं पा रहे हैं क्योंकि बंदों को पैसा नहीं मिल रहा है। बंदों को कागज़ जो सर्कुलर निकल रहे हैं इन सर्कुलरों की संख्या घटा के इनका एक ही सर्कुलर निकाल दिया जाए और वो इम्प्लीमेंट कर दिया जाए ऑन ग्राउंड, तो बंदे शायद मेरे हिसाब से तो बंदों को ज़्यादा खुशी होगी, ऐसा मेरा मानना है। आपकी क्या राय है ज़रूर कमेंट लिखें। जबकि उद्देश्य और निहित डेटा की बात करूं इन सर्कुलर्स की तो all are in equal state. दोस्तों सर्कुलर्स से हमें एक होप जरूर बनती है कि पेंशन बढ़ेगी, बट प्रीवियस सर्कुलर की इम्प्लीमेंटेशन से पूर्व, यानी कि पहले एक सर्कुलर निकला है उसकी इम्प्लीमेंटेशन से पहले ही एक और नया सर्कुलर आपके सामने होता है और वहाँ पर फिर कंफ्यूजन पैदा होता है। और तब हमारे पास सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चनरी बैंक, क्वेश्चनरी बैंक होता है जिसमें हम ये जानना चाहते हैं कि ये पेंशन का रिवीजन कैसे होगा, कब होगा। अभी तक हम प्रीवियस सर्कुलर को पूरी तरह अंडरस्टैंड ही नहीं कर पाते हैं, तब तक एक और नया सर्कुलर हमारे सामने होता है। मैं बताना चाहूँगा कि इस तरह के सभी सर्कुलर्स का विषय बिंदु यानी कि सब्जेक्ट कॉमन होता है, as like as issue of concordance table for revision of pension of pre 2016 pensioners और फैमिली पेंशनर्स। इसको सुना आपने इस लाइन को, अब आगे जितने भी सर्कुलर्स आपको मिलेंगे ना वो सब इसी से मिलते जुलते मिलेंगे। दोस्तों इन सभी सर्कुलर्स का सिर्फ और सिर्फ एक ही एजेंडा है और वो है pre 2016 के पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स की पेंशन को as per pay matrix revision करना। परंतु दोस्तों pre 2016 के पेंशनर्स को पेंशन एज पर ओआरओपी के अनुसार दी जा रही है और post 2016 पेंशनर्स हैं उन्हें पेंशन मिल रही है पे मैट्रिक्स के अनुसार। अब देखो कुछ को यहाँ पर ऐसे भी हैं जिनको नोशनल पे के अकॉर्डिंग, नोशनल पे की मैट्रिक्स के अनुसार मिल रही है। अब यहाँ पर बंदों को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है कि हमारी पे नोशनल पे के अकॉर्डिंग होनी चाहिए या आ, मतलब पे मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, पे स्केल के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, पे रेंज के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, या फिर आपकी जो पे है उसके अकॉर्डिंग पेंशन कैलकुलेट होकर सही आनी चाहिए। दोस्तों, ऑफिशियली तौर पर जिस किसी मेथड से आपकी पेंशन अधिक फ़ायदा पहुंचाने वाली सेट होती है उसके मुताबिक आपकी पेंशन को कैलकुलेट किया जाता है। ये एक रूल है। कुछ लोगों को सर्कुलर फिफ्टी, फाइव हंड्रेड फिफ्टी फाइव O R P के अनुसार पेंशन बेनिफिट्स अभी तक नहीं मिले और कुछ को मिल रहे हैं। और ओरिजिनल ओ आर ओ पी की जो पेंशनर्स हैं या पेंशन जो है वो अभी तक दी नहीं है। सरकार की तरफ से बार बार कहा जाता है कि दी दी गई है। हमारे पेंशनर्स हैं वो कहते हैं ओरिजिनल ओ आर पी हमें अभी तक मिली ही नहीं है, जिसका केस 19818 2016 से सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के अधीन है। उसके ऊपर अभी लेटेस्ट हियरिंग जो होनी है वो 21 जनवरी 2022 को होगी। अब ऐसी स्थिति में बेचारा पेंशनर जाए तो कहाँ जाए? मैं आपको बताना चाहूँगा 651 का कॉन्सेप्ट क्या है, जहाँ पर सब्जेक्ट समान है, इक्वल है, और सर्कुलर 685, 608, 610 और 617 को जो है रेफरेंस करते हुए ये सर्कुलर यहाँ पे बनाया गया है। और पहले हम इन ये जो सर्कुलर है इस सर्कुलर को जो सॉरी जो 651 जो सर्कुलर है, पहले तो हम कोशिश करेंगे कि इस जानने की कि आखिर ये कहना क्या चाहता है, क्योंकि जब तक हम ये नहीं जानेंगे कि कहना क्या चाहता है तब तक हम आ, कैसे अंदाज़ा लगाएंगे इसकी लैंग्वेज का, या इसकी लैंग्वेज क्या कहना चाह रही है उसको हम कैसे जानेंगे। उसको जानने के लिए ज़रूरी है कि उसके पॉइंट्स को हमें पढ़ना चाहिए। तो चलिए हम सर्कुलर 651 को देख लेते हैं। 651 जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है, पीसीडीए द्वारा 25 अक्टूबर निकाला गया है। इसने एड्रेस किया है ओआईसी रिकॉर्ड्स और पीओआरस को। सब्जेक्ट बोलता है issue of concordance table for revision of pension of pre 2016 pensioners, family pensioners under first formulation in implementation of the government decisions on the recommendations of the 7 CPC regarding. References में सर्कुलर नंबर 585 डेटेड 21/9/2017, सर्कुलर नंबर 608 डेटेड 26/2/2018, सर्कुलर नंबर 610 डेटेड 5 नवंबर 2018 और सर्कुलर नंबर 617 डेटेड 6/2/2019। अब इन्होंने पहले ही पैरा में लिखा है attention is invited to para 2 of Government of India MOD letter number reference दिया है, 17/10/2018 का एक लेटर नंबर है, इसका रेफरेंस यहाँ पे दिया है। Circulated by circular number 608 dated 26/10/2018, wherein it has been mentioned that concordance table for JCOs ORs who discharged died in service prior to 1/1/1986, prior to 1/1/1973 for sailors were under preparation and shall be issued separately. ये कहना चाहता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक लेटर है, उसके अनुसार इनकी पेंशन का रिवीजन यानी कि instructions of the pension revision are there with the government letter. Second point कहता है now government of India MOD has issued vide their letter file number और ये दिया हुआ आपके सामने, आप ये खुद पढ़ सकते हो। और ये कहता है issued concordance table for fixation of notional pay as on 1/1/2016 for JCOs ORs of army and airman of air force who retired died in various ranks after the implementation of third CPC. अब यहाँ पे इन्होंने बोल दिया है कि भैया थर्ड सीपीसी के बाद या थर्ड सीपीसी आने पर उनका जो pension revision होना है उन बंदों का, उनके बाद वालों का, थर्टी थर्ड सीपीसी से इफेक्टिव बंदों का, वो इस लेटर में इंस्ट्रक्शन दिए उसके अकॉर्डिंग होगा। ठीक है। थर्ड पॉइंट कहता है in view of the above record officers are requested to prepare forward the claims for the revision of pension in the respect of pre, pre 1/1/2016 pensioners, family pensioners, pensioners in accordance with the instruction given in office circular number six, sorry, 585 dated 21/9/2017 and amendment thereof using this concordance table for fixing the notional pay of the pensioner. अब इन्होंने क्या कहा है कि भैया रिकॉर्ड को ये रिक्वेस्ट करिए इन्होंने कि आप हमें इसके ऊपर जवाब दें कि इनकी पेंशन की कैलकुलेशन रिवीजन आप कैसे करेंगे, और करेंगे तो 585 में जो इंस्ट्रक्शन दिए उसके अकॉर्डिंग करेंगे। All other terms and conditions shall remain unchanged. इसके अलावा ये कहता है चौथे पैरा में कि इन तीनों पैरा 1 2 3 में जो लेटर्स के रेफरेंसेस दिए हैं इनके अलावा कोई भी चेंजेस जो होने हैं वो बिल्कुल कोई भी चेंज नहीं होगा, यानी कि अनचेंज रहेंगे। The circular has been uploaded on this office website, यहाँ पे दिया वेबसाइट और डिसेमिनेट टू ऑल कंसर्न, और सभी संबंधित ब्रांचों को भेज दिया गया है। हिंदी वर्जन आप ले सकते हैं, मिल जाएगा। और यहाँ इनका नंबर लिखा है, ग्रांड स्टैक जो भी है, हिमांशु त्रिपाठी जी, डिप्टी CDAP, इन्होंने साइन किए हैं। बहुत ही और बहुत सारी लंबी चौड़ी लिस्ट यहाँ पर लगी हुई है। इसके बाद में ये आ, इसका कंकॉर्डेंस टेबल जो है पूरी यहाँ पर 72 पेज की अटैच्ड है। इस तरह से इन्होंने क्या किया है कि आपको सर्कुलर 651 को दे दिया। अब मैं आपको बताऊं दोस्तों कि इस पूरे सर्कुलर में सिर्फ रिकॉर्ड ऑफिसर पीओआर की, पीओ ऑफिस की ही कार्रवाई है। तो ये जो रिवीजन ऑफ पेंशन पुराने सर्कुलर के आधार पर होगा, पहले तो ये आपको जानना चाहिए। और आपको इस संदर्भ में सिर्फ रिकॉर्ड ऑफिस से संपर्क करने की आवश्यकता है। मैं जहाँ तक समझता हूँ कि आपको बाकी जगह इससे संबंधित पता करने से कोई मतलब निकलने वाला नहीं है। तो आपको सीधा कनेक्टिंग करनी है अपने रिकॉर्ड ऑफिस से, तो उनसे पूछना है कि सर इसके बारे में हमारा क्या है, क्या हमारा बेनिफिट होना है, क्या नहीं होना है, वो आपको ये चीज़ बता पाएंगे।